हेलो गाइस विल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल और आज आप लोगों को में थोड़ा नमकीन चीज सिखाऊंगा और प्लीज डोंट फोगेट तो सब्सक्राइब मैं चैनल लेट्स गो इस रेसिपी के लिए चाहिए हम लोग को काला चीरा और तेल का कॉंडिटी ज्यादा होना चाहिए और मैदा चाहिए 3 किलो मैदा दे रहे हम लोग 3 किलो मैदा से निमकी बनेगा 250 या 300 निमकी बनेगा फिर हम लोग डालेंगे नमक और बिना पानी में के बगएर हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरफ से अच्छे तरफ से मिक्स करना होगा पानी का बगेर फिर हम लोग पानी डालेंगे और जब भी पानी चाहिए थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करेंगे इस आटे परोटा का आटा का तरह होना चाहिए दीखिए अच्छे तरफ से मिक्स करना होगा और हम लोग आधर गन्टे के लिए इसको cover करकर रख देंगे पिर हम लोग छोटा छोटा करकर आटे का गोला नेना चाहिए क्योंकि अगर हम लोग बढ़ा लिये तो कच्चर आजय है अंदर में जितना छोटा कर सकते हम लोग इतने छोटा बनाएंगे देखिए आप लोग कितना चोटा बन रहा है देखिए आप लोग फिर हम लोग कॉन फ्लावर लेंगे इस रेसिपी के लिए कॉन फ्लावर मस्ट हम लोग कॉन फ्लावर चाहिए और मैदा चाहिए कॉयद मैदा और कॉन फ्लावर हम लोग एक साथ मिक्स करेंगे आदा आदा करकर देखिए दोनों को एक साथ अच्छ तरफ से मिक्स करना चाहिए इस रेसिफ के लिए पॉर्ण फ्लावर हम लोग को चाहिए पॉर्ण फ्लावर का वगेर रेस्पी नहीं होगा फिर हम लोग ठोड़ा मैदर डालेंगे और पॉन फ्लावर मिक्स करकर देखिए तीन एक साथ डाल रहे हम लोग और जितना पतला कर सकते हम लोग इतना पतला कर रहे हैं रोटी को देखिए आप लोग आप लोग कुछ जितना पतला कर सकते हैं आप करिए क्यूंकि जितना पतला करेंगे इतना सॉफ्ट होगा और इतना डिलिशिस भी होगा देखिए हम लोग पीपर का तरह बना लिए और खोल रहे तीनों को हम खोल कर जो मिक्स बनाए हम लोग मैदा और कॉन फ्लावर से देखिए अच्छा तरफ से फोल्ड करकर इसको टाइट करना चाहिए फिर हम तेल में डालेंगे तेल को घरम करकर डाल देंगे देखिए आप लोग और देख सकते एक गोल्डन कलर आ गया दोस्त लोग आप लोग देख सकते हैं नमकीन रेडी है